दोस्तो, IPS अधिकारी अमिज सिंग की लव स्टोरी हम बात कर रहे हैं मद्ध प्रदेश काडर के 2009 बैज के IPS आपिसर अमिज सिंग के बारे में ऐसे कम ही अधिकारी हैं जो अपने व्यत्तिकत जीवन को सारुजनिक करना चाहते हों खास करके IS और IPS मगर IPS अमिज सिंग सोसल मीडिया पर खुद अपने जीवन के बारे में लिख रहे हैं इससे उनके चाहने वाले फालोवर्स काफी बढ़ गए हैं वर्तवान में IPS अमिज सिंग बोपाल के पुलिस हेड़कॉर्टर में AIG एड्मिन के पत पर पदस्त हैं फेस्बुक पर IPS अमिज सिंग अपनी सिख्षा के बारे में तो बता ही रहे हैं मगर वह अपनी प्रेम कहानी को भी बया करते हुए काफी कुछ लिख रहे हैं अमिज सिंग लिखते हैं कि मैं पक्का प्रताब गड़ी हूँ मगर मुझ पर पूरी तरह से इलहाबादी रंग चड़ा हुआ है मैं आले दर्जे का जिद्धी हूँ मेरे जिद्ध को विवेग दिया इलहाबाद विश्विद्याले से प्राप्त ग्यान ने इलहाबाद विश्विद्याले से मैंने कई सौगाते पाई यहाँ 1996 में इसनातक करने आया इलहाबाद शहर की रुमानियत आत्मियता ने मुझे पूरे तरीके से बांध सा लिया पूरे च्यवदा वर्स रगड़ रगड़ कर मेरे अंदर के व्यक्तित को निखार दिया कई लोगों की कई प्रकार की गणित का मैं शिकार भी बना मगर आज इसी कारण सभी तरीके की गणितों का सामना करने के लिए मैं सक्षम चात्र राजनीत में भी गदम रखा 2003 में इलहाबद विश्विद्याले चात्र संग का निर्वाचित सदस्य बनने का भी आउसर मिला लगवक पांच वर्स इलहाबद विश्विद्याले की मध्यकालीन आधुनिक इतिहास विभाग में अध्यापन का कार्य भी किया अध्यापन मेरा पहला प्यार है यह मेरे अनमोल पांच वर्स बीते इलावत विश्विद्याले में एड्मीशन लेने वाला छात्र सिविल सेवा के बारे में न सोचे ऐसा कैसे हो सकता है संग लोक सेवा आयोग को फतै करना इस विश्विद्याले के छात्रों का जन्म सिद्ध अधिकार है मैं भी इस से नहीं बचा हूँ 2009 को मैंने यह परिख्या उतीर की और मुझे भारती पुलिस सेवा का मद्य प्रदेश काटार आवंटित हुआ पिछले ग्यारा वर्सों से मैं मद्य प्रदेश में पुलिस अधिकारी के तौर पर काम कर रहा हूँ दो बार जवलपुर एसपी, टीकमगर, खरगोन, रतलाम एसपी के तौर पर अपनी शेवाएं दी हैं वर्तवान में बोपाल में पदस्त हैं इलहाबाद विश्विद्याले में पढ़ने वाले अधिकांस चात्रों की इक्षा होती है कि उनकी जीवन संगनी, अर्धांगनी यानि पत्नी इलहाबाद विश्विद्याले की चात्रा ही हो मगर सबकी किस्मत अच्छी नहीं होती है आईपीएस अमिच सिंग भागिशाली रहे उनकी जीवन संगनी इलहाबाद विश्विद्याले के महिला चात्रावास डब्लू एज से ही मिली अमिसिंग मानते हैं इलावाद से उनका जीवन सफलता प्राप्त किया यहीं उनकी ससुराल भी है इसलिए वह इलावाद जिन्दावाद लिखते हैं